आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति ने मौलिक कर्तव्यों को शामिल करने की सिफारिश की थी? आपका ऑप्शन है स्वर्ण सिंह समिति, राधाकृष्ण समिति, बलवंत राय मेहता समिति, तारापुर समिति। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वर्ण सिंह समिति। अगला क्वेश्चन है, किस पार्टी की सरकार ने वर्ष 1978 में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन करने की घोषणा की थी? आपका ऑप्शन है जनता दल, भारतीय जनता दल, संयुक्त लोकतांत्रिक दल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दल। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जनता दल। जनता दल ने वर्ष 1978 में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन करने की घोषणा की थी। आपका अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? ऑप्शन है अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद ग्यारह, अनुच्छेद तेरह। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद पंद्रह। भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता को सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक से लिया गया था? ऑप्शन है पंचवर्षीय योजना, समवर्ती सूची, प्रस्तावना, मौलिक अधिकार। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंचवर्षीय योजना। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? आपका ऑप्शन है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है। जीएसटी परिषद में कितने सदस्य हैं? ऑप्शन है पच्चीस, तेईस, पैंतीस, तैंतीस। आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी तैंतीस। आपका अगला क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति को गैर कानूनी रूप से कारावास भेज दिया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सी याचिका उसे उपचार प्रदान करती है? आपका ऑप्शन है प्रतिषेध, बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण लेख, परमादेश। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा कितनी बार देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई है? ऑप्शन है चार बार, एक बार, दो बार, तीन बार। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तीन बार। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति और न्यायपालिका की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आपका ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से, जर्मनी से, जापान से। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका से। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता उन्मूलन के विषय में उल्लेख किया गया है? ऑप्शन है अनुच्छेद इक्कीस में, अनुच्छेद सोलह में, अनुच्छेद सत्रह में, अनुच्छेद पच्चीस में। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद सत्रह में। आपका अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माण के दौरान 1946 में संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? आपका ऑप्शन है B R Ambedkar, Gopal Swami Ayyangar, K M Munshi, B N Rao. आपका सही आंसर होगा option D, B N Rao. अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों के बारे में उल्लेख किया गया है? ऑप्शन है अनुच्छेद इक्यावन ए में, अनुच्छेद पंद्रह में, अनुच्छेद इक्कीस ए में, अनुच्छेद इकतीस सी में। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद इक्यावन ए में। निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? आपका ऑप्शन है नीति आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, वित्त आयोग, चुनाव आयोग। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नीति आयोग। निम्नलिखित में से किस देश ने सबसे पहले महिलाओं को मतदान का अधिकार दिया था? आपका ऑप्शन है यूएसए, यूके, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया। भारतीय संविधान की किस सूची के अंतर्गत खेल का विषय आता है? आपका ऑप्शन है राज्य सूची, समवर्ती सूची, संघ सूची, अवशिष्ट सूची। आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, राज्य सूची। भारतीय संविधान की राज्य सूची के अंतर्गत खेल का विषय आता है। आपका अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसी शासन के 280 वर्षों के बाद उन्नीस सौ चौवन में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का केंद्र शासित बना? आपका ऑप्शन है दादरा और नगर हवेली, लक्षद्वीप, दमन और दीव, पुदुचेरी। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पुदुचेरी। आपका अगला क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर के अनुसार कराधान को प्रभावित करने वाले विधेयकों के लिए किसकी पूर्व अनुमति की आवश्यकता होती है? आपका ऑप्शन है केंद्रीय वित्त मंत्री की, राज्यसभा के सभापति की, प्रधानमंत्री की, राष्ट्रपति की। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रपति की। आपका अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची में पंचायती राज संस्थानों के बारे में प्रावधान है? आपका ऑप्शन है ग्यारहवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची, बारहवीं अनुसूची, नौवीं अनुसूची। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्यारहवीं अनुसूची। आपका अगला क्वेश्चन है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम से भारतीय संविधान में अनुच्छेद इक्कीस ए प्रस्तुत किया गया था? आपका ऑप्शन है पचासीवें, छियासीवें, तिरानवे, तिहत्तरवें। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छियासीवें। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट GK जीएस वीडियो पढ़ने के लिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।